जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे। तो सो गाइज, इससे पिछले वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा था कक्षा दसवीं के हिंदी के फर्स्ट चैप्टर श्रमविभाजनऔरजातिप्रथा पाठ को एक्सप्लेन किया था और पूरे डिटेल में उसको समझा था। अब हम लोग अब अब हम लोग इस वीडियो में उस चैप्टर के कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व करेंगे। तो चलिए, जो पाठ के साथ क्वेश्चन आता है उसको सॉल्व करते हैं। तो बिना समय गंवाए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो चलिए, तो पाठ के साथ का क्वेश्चन है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, तो फर्स्ट क्वेश्चन है, लेखक लेखक किस विडंबना की बात करते हैं? लेखक किस विडंबना की बात करते हैं? विडंबना का स्वरूप क्या है? ठीक है ना। अर्थात फर्स्ट प्रश्न है, लेखक किस विडंबना की बात करते हैं, विडंबना का स्वरूप क्या है? ठीक है ना। अर्थात इस एक क्वेश्चन में दो क्वेश्चन छिपा हुआ है, ठीक है ना। एक क्वेश्चन में दो क्वेश्चन छिपा हुआ है। तो इसका उत्तर हो जाएगा, लेखक महोदय आधुनिक युग में, आधुनिक युग में भी जातिवाद के पोषकों की कमी नहीं है, जिसे विडंबना कहते हैं। ओके, विडंबना, विडंबना कहते हैं। विडंबना का स्वरूप यह है कि, विडंबना का स्वरूप यह है कि आधुनिक सभ्य समाज, आधुनिक सभ्य समाज कार्यकुशलता के लिए श्रम विभाजन को आवश्यक मानता है। क्योंकि जाति प्रथा भी श्रम विभाजन का ही दूसरा रूप है, इसी, इसीलिए इसमें कोई बुराई नहीं है। तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन था। अब दूसरे क्वेश्चन को देखते हैं। तो दूसरा क्वेश्चन आता है, दूसरा क्वेश्चन है, जातिवाद के पोषक उसके पक्ष में क्या तर्क देते हैं? अर्थात प्रश्न का कहने का मतलब है कि जातिवाद के पोषक, जो जातिवाद को मानते हैं वो उसके पक्ष में, जो जातिवाद को मानते हैं वो जातिवाद के पक्ष में क्या तर्क देते हैं, क्या बात बोलते हैं, क्या सपोर्ट करते हैं। तो चलिए उसको भी जान लेते हैं। तो इसका उत्तर हो जाएगा, जातिवाद के पोषक, जातिवाद के पोषक जातिवाद के पक्ष में अपना तर्क देते हुए उसकी उपयोगिता को सिद्ध करते हैं। कहने का अर्थ है कि जातिवाद के पोषक जातिवाद के पक्ष में अपना तर्क, अपना तर्क देते हुए उसकी उपयोगिता को सिद्ध करना चाहते हैं, ठीक है ना। तो चलिए देखते हैं कैसे कैसे तर्क देकर जातिवाद के पोषक उसकी उपयोगिता को सिद्ध करना चा, चाहते हैं। तो हमारा फर्स्ट पॉइंट है, जातिवादियों का कहना है कि जातिवादियों का कहना है कि आधुनिक समय सभ्य समाज, आधुनिक सभ्य समाज कार्य कुशलता के लिए श्रम विभाजन को आवश्यक मानता है, क्योंकि श्रम विभाजन जाति प्रथा का ही दूसरा रूप है, इसीलिए श्रम विभाजन में कोई बुराई नहीं है। जातिवाद के पोषकों का कहना है कि श्रम विभाजन आधुनिक सभ्य समाज के लिए, मतलब श्रम विभाजन आधुनिक सभ्य समाज कार्य कुशलता के लिए श्रम विभाजन को आवश्यक मानता है, यानी कि आधुनिक सभ्य समाज कार्य कुशलता के लिए यानी कार्य निपुणता के लिए श्रम विभाजन को आवश्यक मानता है, क्योंकि श्रम विभाजन जाति प्रथा का ही दूसरा रूप है, इसीलिए श्रम विभाजन में कोई बुराई नहीं है। ठीक है ना। तो दूसरा पॉइंट देखते हैं। तो दूसरा पॉइंट है जातिवादी। जातिवादी समर्थकों का कहना है कि माता-पिता के सामाजिक स्तर के अनुसार ही यानी गर्भधारण के समय ही मनुष्य का पेशा निर्धारित कर दिया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है हिंदू धर्म। हिंदू धर्म पेशा परिवर्तन की अनुमति नहीं देते दे, देता, भले ही वह पेशा अनुपयुक्त हो या अपर्याप्त हो ही क्यों न हो, भले ही उसे भूखे मरने की नौबत आ जाए, लेकिन लेकिन उसे अपना अपनाना ही होगा। तीसरा पॉइंट, जातिवाद का कहना है कि पारंगत पेशे में व्यक्ति दक्ष हो जाता है और वह अपना कार्य सफलतापूर्वक संपन्न करता है। ठीक है, तीसरा पॉइंट जातिवाद क्या कहते हैं, जातिवाद के पोस्ट को, जातिवाद के पोस्ट को ये तीसरा पॉइंट, ये नेक्स्ट पॉइंट ये कहते हैं जातिवाद जातिवादियों ने जातिवाद के समर्थन में व्यक्ति का की स्वतंत्रता को अपराहत अपराहित कर सामाजिक बंधन में के दायरे में ही जीने मरने के लिए विवश कर दिया है। उनका कहना है कि इससे सामाजिक व्यवस्था बनी रहती है और अरा, अराज अराजकता नहीं फैलती है। ठीक है, तो ये हमारा दूसरा क्वेश्चन था। अब तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो तीसरा क्वेश्चन का आंसर देखते हैं और क्वेश्चन देखते हैं। तो तीसरा क्वेश्चन है, जातिवाद के पक्ष में दिए गए तर्कों पर लेखक की प्रमुख आपत्तियां क्या हैं। ठीक है ना, जातिवाद के पक्ष में दिए गए तर्कों पर लेखक की प्रमुख आपत्तियां क्या है। ठीक है ना, तो जातिवाद के पक्ष में दिए गए तर्कों पर उत्तर है इसका, जातिवाद के पक्ष में दिए गए तर्कों पर लेखक ने कई आपत्तियां उठाई है जो चिंतनीय है, जो निम्नांकित है, जो नीचे लिखा हुआ है, जो पॉइंट वाइज बनाया हुआ है। तो चलिए हम समझाते हैं।
तो लेखक के दृष्टिकोण में जाति जाति प्रथा गंभीर दोष से युक्त है। ठीक है, लेखक के दृष्टिकोण में जाति प्रथा गंभीर दोषों से युक्त है। दूसरा पॉइंट है, जाति प्रथा का श्रम विभाजन मनुष्य को स्वेच्छा पर निर्भर नहीं करता है। ठीक है ना, जाति प्रथा का श्रम विभाजन मनुष्य के स्वेच्छा पर निर्भर नहीं करता है। नेक्स्ट है, मनुष्य की व्यक्तिगत भावना या व्यक्तिगत रुचि का इस्तेमाल कोई स्थान या महत्व नहीं रहता है। ठीक है ना, मनुष्य की व्यक्तिगत भावना या उसकी रुचि या कोई रुचि का कोई स्थान या महत्व नहीं रहता है। नेक्स्ट पॉइंट है, आर्थिक पहलू से भी अत्यधिक हानिकारक जाति प्रथा है। लेखक का कहना है कि आर्थिक पहलू से भी आर्थिक पहलू से भी जाति प्रथा अत्यंत हानिकारक है। ओके, नेक्स्ट है, जाति प्रथा मनुष्य की स्वाभाविक प्रेरणा, रुचि व आत्मशक्ति को दबा देती है। लेखक का कहना है कि जाति प्रथा मनुष्य के आत्मशक्ति, रुचि, प्रेरणा को दबा कर रखती है, साथ ही अस्वाभाविक नियमों में जकड़ कर निष्क्रिय बना देती है। ठीक है, तो ये हमारा क्वेश्चन था। और चौथे क्वेश्चन को देखते हैं। तो चौथा क्वेश्चन है, जाति जाति भारतीय समाज में श्रम विभाजन का स्वाभाविक रूप क्यों नहीं कही जा सकती? ठीक है, जाति भारतीय समाज में श्रम विभाजन का स्वाभाविक रूप क्यों नहीं कही जा सकती? तो इसका उत्तर देखते हैं। तो इसका उत्तर है, भारतीय समाज में जाति श्रम विभाजन का स्वाभाविक रूप नहीं कही जा सकती। श्रम विभाजन के नाम पर श्रमिकों का विभाजन है। ठीक है, लेखक का कहना है कि भारतीय समाज में जाति श्रम विभाजन का स्वाभाविक रूप नहीं कही जा सकती, क्योंकि श्रम विभाजन के नाम पर श्रमिकों का विभाजन है, अर्थात मजदूरों का विभाजन है। श्रमिकों श्रमिकों के बच्चे को अनिच्छा से अपनी बपौती बपौती काम करना पड़ता है, जो आधुनिक सभ्य समाज के लिए स्वाभाविक रूप नहीं है। ठीक है, और पाँचवें नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। तो पांचवा नंबर क्वेश्चन है, जाति प्रथा। जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी का एक प्रमुख एक प्रमुख और प्रत्यक्ष कारण कैसी बनी हुई है? तो चलिए देखते हैं। तो इसका उत्तर है, जाति प्रथा मनुष्य को जीवन भर के लिए एक ही पेशे में बांट देती है, भले ही पेशा अनुपयुक्त या अपर्याप्त होने के कारण वह भूखे मर जाए। आधुनिक युग में उद्योग धंधों की प्रक्रिया तथा तकनीकी में निरंतर विकास और अकस्मात परिवर्तन होने के कारण मनुष्य को पेशा बदलने की आवश्यकता पड़ सकती है, किंतु भारतीय हिंदू धर्म की जाति प्रथा व्यक्ति की पारंगत होने के बावजूद पेश, पेशा चुनने की अनुमति नहीं देती है।
नहीं देती है। जो जो उसका पैतृक पेशा न हो, इस प्रकार पेशा परिवर्तन की अनुमति न देकर जाति प्रथा भारतीय समाज में बेरोजगारी का एक प्रमुख और प्रत्यक्ष कारण बनी हुई है। ठीक है ना। लेखक का कहना है कि भारतीय समाज में, मतलब कि भारतीय समाज में जातिवाद, भारतीय समाज में जातिवाद पेशा परिवर्तन की अनुमति न देकर बेरोजगारी का एक प्रमुख और प्रत्यक्ष कारण बनी हुई है। तो चलिए छठे नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। तो हमारा छठा नंबर क्वेश्चन है, लेखक आज के उद्योग धंधों में गरीबी और उत्पीड़न से भी बड़ी समस्या किसे मानते हैं, किसे मानते हैं और क्यों? ठीक है ना। लेखक आज के उद्योग धंधे में गरीबी और उत्पीड़न से बड़ी समस्या किसे मानते हैं और क्यों मानते हैं? तो चलिए इसके उत्तर को देखते हैं। तो लेखक का कहना है कि लेखक आज के उद्योग धंधों में गरीबी और उत्पीड़न से भी बड़ी समस्या जाति प्रथा को मानते हैं, जाति प्रथा को मानते हैं, क्योंकि जाति प्रथा के कारण पेशा चुनने की स्वतंत्रता नहीं होती है। मनुष्य की व्यक्तिगत भावना तथा व्यक्तिगत रुचि का इस्तेमाल इस्तेमाल रुचि का इसमें कोई स्थान नहीं होता है। मजबूरी बस जहाँ काम करने करने वाले ए, वालों का न दिल लगता हो न दिमाग, कोई कोई कुशलता कैसे प्राप्त की जा सकती है। अतः यह निर्विवाद रूप से सिद्ध हो जाता है कि आर्थिक पहलू से भी जाति प्रथा हानिकारक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, लेखक ने पाठ में किन प्रमुख पहलुओं से जाति प्रथा को एक हानिकारक प्रथा के रूप में दिखाया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा जाति प्रथा। जाति प्रथा के कारण श्रमिकों का अस्वाभाविक विभाजन हो गया है। जाति प्रथा के कारण श्रमिकों का अस्वाभाविक विभाजन, अस्वाभाविक खंडन हो गया है। आपस में ऊंचा नीचा की भावना भी विद्यमान हो गया है। जाति प्रथा के कारण अनिच्छा, अनिच्छा से पुश्तैनी, जाति प्रथा के कारण अनिच्छा यानी अपनी इच्छा के विरुद्ध पुश्तैनी पेशा अपनाना पड़ता है, जिसके कारण मनुष्य की पूरी क्षमता का उपयोग नहीं होता है। आर्थिक विकास में भी जाति प्रथा बाधक है। ओके, तो आठवें नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो आठवां नंबर क्वेश्चन है, सच्चे लोकतंत्र की स्थापना के लिए लेखक ने किन विशेषताओं को आवश्यक माना है? उत्तर दें।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने सच्चे लोकतंत्र की स्थापना के लिए निम्नलिखित विशेषताओं का उल्लेख किया है, जो नीचे लिखा हुआ है। तो इसे हम देखते हैं, पॉइंट वाइज समझते हैं क्या लिखा हुआ है। सच्चे लोकतंत्र के लिए समाज में स्वतंत्रता, समानता और भ्रातृत्व भाव, भावना की वृद्धि हो, ठीक है ना, की वृद्धि हो, वृद्धि हो। दूसरा पॉइंट है, समाज में इतनी गतिशीलता बनी रहे कि कोई भी वांछित परिवर्तन समाज के एक छोर से दूसरे छोर तक संचालित हो सके। ओके, और अगला पॉइंट है, समाज में बहुविध हितों में सबका भाग होना चाहिए और सबको उनकी रक्षा के प्रति सजग रहना चाहिए, सजग रहना चाहिए। सामाजिक जीवन में अबाध संपर्क के अनेक साधन व अवसर उपलब्ध रहने चाहिए। दूध और पानी के मिश्रण की तरह भाईचारा होनी चाहिए। तो लेखक का कहना है कि दूध और पानी के मिश्रण की तरह भाईचारा होनी चाहिए, किसी के प्रति ऊंचा नीचा, किसी के प्रति कुछ गलत सोचने, सोचना नहीं चाहिए, ठीक है ना, लेखक का यही कहना है। तो आज का हमारा यह वीडियो समाप्त होता है, आज का लेक्चर ख़त्म होता है। तो आशा करते हैं कि आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो आप लोगों ने देखा कि इस वीडियो में जाति प्रथा के पाठ के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व किया गया है। तो इससे अगले वीडियो को आप लोग देखना ना भूलें। इससे अगला वीडियो श्रमविभाजनऔरजातिप्रथा पाठ के सारांश पर बनाई जाएगी, जो कल अपलोड कर दिए जाएंगे। तो आपसे विनती है हमारी कि आप लोग कृपया इस वीडियो को लाइक, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। और हाँ, इससे आने, इसके, इस वीडियो के बाद नेक्स्ट वीडियो जो, जो श्रमविभाजनऔरजातिप्रथा के सारांश पर आने वाला है, उस वीडियो को देखना ना भूलें। सो धन्यवाद।